नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajesh और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel online assistant में। दोस्तों, आधार कार्ड के अपडेशन के लिए सीएससी के द्वारा आधार सेंटर्स ओपन करने का निर्देश जारी कर दिया गया है। इसके लिए एक वेब लिंक भी जारी कर दिया गया है जिस पे आप रजिस्ट्रेशन करके सीएससी के ऑथराइज आधार अपडेशन सेंटर खोल सकते हैं। और इसमें दोस्तों कई कंडीशंस हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे सीएससी का आधार अपडेशन सेंटर ओपन करने के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि जब भी मैं एक नए वीडियो को अपलोड करूं तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, हमने रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले वेबसाइट पे आ जाना है eseva.csccloud.in/ucl/। दोस्तों, ये demographic update through update client lite एक सॉफ्टवेयर है, सीएससी के द्वारा रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। तो दोस्तों, आप demographic update through update client lite जो कि यूआईडी के द्वारा लॉन्च किया गया सॉफ्टवेयर है जिसके जिसमें आधार के अपडेशन का कार्य किया जाता है, के लिए आप यहाँ से डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, आपका सीएससी आईडी और आपका ईमेल आईडी दोनों यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपने प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, सारा का सारा फॉर्म आपके सामने कुछ इस तरह से खुल के आ जाएगा। सबसे पहले दोस्तों आपका नाम यहाँ पे वीएलई का नाम पूछा जाता है। जो भी डिजिटल सेवा पोर्टल पे रजिस्टर्ड हैं उनका नाम सबसे पहले ऊपर में दे देना है। नाम देने के बाद यहाँ पे V L E C S C I D आपसे पूछा जाता है, तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे फिलअप रहता है, इसे आपने छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है V L E bank B C code. यहाँ पे दोस्तों अगर आप सीएससी के द्वारा बीसी बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट है किसी भी बैंक का, तभी आपको आधार अपडेशन का कार्य यहाँ मिलेगा। तो ये एक मैंडेटरी फील्ड है जिसे आपको यहाँ पे फिलअप करना ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों आप अपने आप जिस भी बैंक से बीसी पॉइंट ले ले रखे हैं, आप उनका यहाँ पे बीसी कोड एंटर कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे देना है V L E B C code किस बैंक से आपने इशू करवाया है, तो यहाँ पे उस बैंक का नाम दे देना है। उसके बाद दोस्तों आ जाता है स्टेट। स्टेट में आपने अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ज़िला दे देना है अपना। ज़िला देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपने अपना पिन कोड दे देना है, जिस भी पिन कोड पे आपका सीएससी लोकेटेड है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपने दे देना अपना सीएससी का कंप्लीट एड्रेस। उसके बाद दोस्तों वीएलई का मोबाइल नंबर, उसके नीचे ईमेल आईडी। ईमेल आईडी के बाद दोस्तों अगर आप आधार कार्ड के लिए एज ए ऑपरेटर और सुपरवाइज़र ट्रेनिंग पास है तो यहाँ पे आपको येस पे क्लिक कर देना है।
यस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे चूज़ फाइल करके आपको वो वाला सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है जिसे आप पीडीएफ या फिर जेपीजी में अपलोड करेंगे, जो 200 केबी से नीचे रहेगा। इसको करने के बाद ऑपरेटर सुपरवाइज़र का पुलिस वेरिफिकेशन कॉपी यहाँ पे तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, इसे अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप ऑपरेटर या सुपरवाइज़र जिस तरह का भी आपने एग्ज़ाम कंडक्ट कर रखा है उनका eAadhaar यहाँ पे आपने येस कर देना है और यहाँ से इसे चूज़ फाइल करके अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आ जाता है ऑपरेटर सुपरवाइज़र मोबाइल नंबर जो उनके आधार कार्ड से लिंक है, तो यहाँ पे येस करना है और आपने यहाँ पे जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है यहाँ दे देना है। उसके बाद दोस्तों आ जाता है ऑपरेटर सुपरवाइज़र का अल्टरनेट मोबाइल नंबर, इसे भी आपने यहाँ पे एक दूसरा कोई भी मोबाइल नंबर जिससे आपकी बात हो सके या फिर कोई भी दूसरा नंबर जो आप यूज़ करते हैं यहाँ दे सकते हैं। उसके बाद आ जाता है आपका ईमेल आईडी, यहाँ पे दे देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है laptop available as per UID specification. तो दोस्तों unique identification authority of India के द्वारा स्पेसिफाई किया गया लैपटॉप ही यहाँ पे आपको काम करेगा। तो इसकी जो डिटेल है यहाँ पे आपने यस कर देना और इसका जो डिटेल है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो मशीन फॉर्म फैक्टर है वो लैपटॉप है, तो आप बेहतर रहेगा कि आप लैपटॉप ही लें। उसके बाद दोस्तों जो मॉडल है वो है top five vendors as per related IDC report. दोस्तों आईडीसी के रिपोर्ट में जो पाँच बेहतरीन कंपनियों का नाम दिखाए गए हैं उनमें से ही आपको कोई एक लैपटॉप ले लेना है। और बात करते हैं दोस्तों लैपटॉप के सीपीयू की, तो यहाँ पे आपके पास होना चाहिए इंटेल आई फाइव नाइन्थ जनरेशन का या फिर उससे ऊपर का, या फिर एएमडी प्रोसेसर होना चाहिए रीजन का, रीजन फाइव जो कि तीन हज़ार सीरीज़ और उससे ऊपर का हो। और प्रोसेसर की जो फ्रिक्वेंसी है वो कम से कम होनी चाहिए two point three gigahertz quad core base frequency अगर तो, या फिर इससे ऊपर का। उसके बाद दोस्तों जो इसका डिस्प्ले है वो होना चाहिए minimum 14 inch H D anti glare होना चाहिए और दोस्तों सोलह सोलह बाई नौ के फैक्टर में होना चाहिए, एक चार बाई चार के फैक्टर में आता है वो नहीं होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है कनेक्टिविटी में आपको चाहिए should have built in support for Bluetooth 4.0। तो दोस्तों आपका जो लैपटॉप हो वो ब्लूटूथ 4.0 को सपोर्ट करता हो। वाईफाई होना चाहिए आई ट्रिपल ई के फैक्टर में और जिसका बैंडविड्थ होना चाहिए दोस्तों एट आठ सौ दो पॉइंट ग्यारह बी जी एन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे Bluetooth WiFi are not required in case of desktop. तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे डेस्कटॉप यूज़ करते हैं तो आपको वाईफाई और ब्लूटूथ रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप ये सेंटर लेना चाहते हैं तो लैपटॉप से बेहतर कुछ नहीं हो सकता। उसके बाद आ जाता है मेमोरी। तो यहाँ पे दोस्तों कम से कम आपको आठ जी बी का मेमोरी होना चाहिए, D D R four RAM होना चाहिए, एक्सपेंडेबल होना चाहिए जिसे मतलब कि बढ़ाया भी जा सके। और दोस्तों सोलह जी बी इन्होंने रिकमेंड की है। और एक डिम डिम स्लॉट फ्री होना चाहिए, डिजिटल जो रैम के लिए स्लॉट होता है वो फ्री होना चाहिए ताकि उसे अपग्रेड किया जा सके। और यहाँ पे इन्होंने वेबकैम की बात की है तो दोस्तों Built in webcam with minimum high definition 720p का होना चाहिए, not required in case of desktop. अगर डेस्कटॉप आप यहाँ पे लेते हैं तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज इन्होंने दिखाया है मिनिमम दो सौ छप्पन जी बी और इससे ज़्यादा एस एस डी ड्राइव इन्होंने रिकमेंड की है, जो कि एक नई टेक्नोलॉजी है जिसमें डाटा करप्ट होने का संभावना बहुत कम रहता है। और यहाँ पे दोस्तों मिनिमम पाँच सौ जी बी का इन्होंने बहत्तर सौ आर पी एम के साथ हार्ड डिस्क भी मांग लिया है। तो यहाँ पे दो, दोस्तों ये बहुत ही बेहतर इन्होंने शुरुआत किया है कि डाटा को, ज़्यादातर डाटा जो है अपलोडिंग के दौरान करप्ट हो जाया करते थे, उसके लिए इन्होंने एक बेहतर विकल्प निकाला है। उसके बाद दोस्तों इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स जो है वो चाहिए एक एच डी एम आई पोर्ट और एक वी जी ए पोर्ट होना चाहिए, दोनों में से कोई एक रहेगा तो चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको चाहिए कम से कम सात U S B ports, minimum चार पोर्ट्स तो आपको चाहिए ही। और यूएसबी जो है एक दो पोर्ट ऐसे होने चाहिए जो 3.1 को सपोर्ट करता हो, बाकी जो यूएसबीज हैं वो 2.0 पे भी काम कर जाएगा। बैटरी बैकअप की यहाँ पे बात करें तो इन्होंने दिया है 45 W H R battery with 8 घंटे का इन्होंने बैकअप बताया है कि लैपटॉप के लिए होना चाहिए। और एक आपके पास यूपीएस भी होना चाहिए जो कि 30 मिनट तक का बैकअप दे सके डेस्कटॉप के लिए। तो दोस्तों आप जो भी रिकमेंड कर लेते हैं यहाँ पे बैट लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप, वो आपने देख लेना है। तो आपको अगर डेस्कटॉप लेते हैं तो 30 मिनट का कम से कम बैकअप आपको देना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों इन्होंने चिपसेट की बात की है तो इंटीग्रेटेड विद सीपीयू और इक्वावेलेंट। तो दोस्तों ये चिपसेट जो है मदरबोर्ड को ही आप कह सकते हैं, मदरबोर्ड में सारा जो चिप है एक साथ ही लगा रहता है, उसे चिपसेट कहते हैं। तो वो इंटीग्रेटेड होना चाहिए, तो वो सब सो आजकल इंटीग्रेटेड ही आता है, तो वो बड़ी बात नहीं है। ग्राफिक्स की बात करें तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स चाहिए, इनबिल्ट ही होता है सर। उसके बाद इन्होंने कीबोर्ड की बात करी है, integrated for laptop size minimum 84 keys, Windows compatible, spill resist standard keyboard in case of desktop. तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कम से कम 84 कीज़ की कीबोर्ड की बात की है, कॉमन है। टच पैड की बात की जाए तो white touch pad below keyboard for laptop, mouse in case of desktop. ठीक है दोस्तों, आपके जो लैपटॉप में आपके कीबोर्ड के नीचे जो टच पैड होता है माउस के तौर पे जिसे हम यूज़ करते हैं, कॉमन है, सभी में यही आता है, तो ये बड़ी बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों इन्होंने यहाँ पे बात की है प्री लोडेड ओएस की। तो यहाँ पे इसका मतलब आप साफ-साफ समझ जाइए कि आपका जो विंडोज़ है जेन्युइन ही चलेगा। यहाँ पे अगर आप पायरेटेड विंडोज़ को यूज़ करना चाहेंगे तो नहीं हो पाएगा। ऐसे महंगे लैपटॉप में ये विंडोज़ इनबिल्ट आते हैं तो आपको वहाँ से मिल जाएगा। और चौंसठ बिट का विंडोज़ 10 चाहिए और उबंटू यूज़ करेंगे तो 18.4 या फिर इससे ऊपर का वर्जन आपको चौंसठ बिट में चाहिए। टीपीएम की बात इन्होंने की है, machine should have minimum TPM 2.0 और हायर इंस्टॉल्ड।
2.0 का टीपीएम आपको कम से कम यहाँ पे चाहिए। एसेसरीज में आपको लैपटॉप लैपटॉप कैरिंग केस चाहिए, अगर डेस्कटॉप लेते हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं है। लैपटॉप की अगर इन्होंने बात की है वारंटी की, तो कम से कम तीन साल का कॉम्प्रहेंसिव ऑन साइट वारंटी चाहिए दोस्तों। कॉम्प्रहेंसिव मतलब पूरा वारंटी, पूरा गारंटी की पूरा जो है तीन साल तक वो कम्प्लीटली अगर डैमेज भी होता है तो उसी समय आपको बदल के देंगे, ऐसी वारंटी आपके लैपटॉप की होनी चाहिए। और एंटीवायरस स्टैंडर्ड की उन्होंने बात की है फॉर एंड पॉइंट सिक्योरिटी के लिए, तो दोस्तों हर एक एंड पॉइंट सिक्योरिटी का मतलब हुआ कि जो सिक्योरिटी इन्होंने सॉफ्टवेयर अपने इनबिल्ट की है, इसके अलावा जो सिक्योरिटी चाहिए वो एंटीवायरस में होना चाहिए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने बहुत ही हैवी मशीन की मांग की है ताकि आधार अपडेशन सेंटर को प्रॉपर तरीके से चलाया जा सके। आपके आधार सेंटर को इन्होंने वेबसाइट पे लिंक भी करना है, वहाँ पे वेबसाइट पे लिंक करेंगे और यूआईडी की वेबसाइट पे आपका सेंटर शो होगा, वहाँ पे दिखाई देगा और वहाँ से ऑनलाइन अपॉइंटमेंट भी बुक होंगे। एक बेहतर सुविधा शुरू की है इन्होंने, एक बहुत मजबूत सुविधा शुरू की है सीएससी के द्वारा आधार अपडेशन के लिए, जिसमें थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं हो। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग कलर मल्टी फंक्शन प्रिंटर यहाँ पे चाहिए। आप इसमें आप फोटोस्टेट कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं, प्रिंट भी निकाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात की गई है सिंगल फिंगरप्रिंट स्कैन डिवाइस की, तो वो आपके पास होना चाहिए मॉर्फो जैसे कि। उसके बाद यहाँ पे एक सिंगल इरिस स्कैन डिवाइस भी आपके पास चाहिए, तो इरिस को स्कैन करने के लिए सिंगल डिवाइस जो आता है वो आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे बात किया गया है टीएफटी मॉनिटर डिवाइस अवेलेबल को चाहिए, तो एक्स्ट्रा में जिसे आप लैपटॉप से कनेक्ट करके डेटा को क्लाइंट को शो कर पाएंगे और वेरीफाई कर पाएंगे कि आपने जो इनपुट करी है वो वेरीफाई करेंगे कि ये इनपुट सही है, तो ये भी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपको चाहिए जीपीएस डिवाइस, ये भी आपको लेना पड़ेगा जीपीएस डिवाइस, जिससे यूआईडी वहाँ अपने ऑफिस से ही देख पाएगी कि आपका सेंटर एक्टिव है, चालू है, ये सब बताएगा किस स्थान पे आपने सीएससी को ओपन कर रखा है, सारा लोकेशन उनको जाएगा। CSC center having space for waiting area for at least seating of five citizens. दोस्तों आपके सीएससी सेंटर पे कम से कम पाँच आदमी के वेट करने की जगह होनी चाहिए, इसके लिए आप यस करें। और यहाँ पे आपके सीएससी सेंटर के इनसाइड की फ़ोटो और एक आउटसाइड की फ़ोटो अपलोड यहाँ पे करना है। उसके बाद दोस्तों आता है internet availability at your centre. तो यहाँ पे अगर आप ब्रॉडबैंड यूज़ करते हैं तो अपने ब्रॉडबैंड का स्टैटिक आईपी जो भी आपको आपको आपके सर्विस प्रोवाइडर से मिल जाता है यहाँ पे इनपुट कर देना है। अदरवाइज़ आप डोंगल करते हैं तो डोंगल पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे दिया गया CCTV camera available at the centre. दोस्तों अगर आपके सेंटर पे सीएससी कैमरा नहीं है तो आप उसे भी यहाँ पे इंस्टॉल करवा के यस कर दें और उसका एक फ़ोटो लेके इसमें अपलोड कर दें। दोस्तों इसमें जितने ज़्यादा डिटेल्स को आप यस करेंगे उतने ज़्यादा संभावना होगी आपको ये सेंटर मिलने का। दिव्यांग friendly centre with ability of ramp और व्हील चेयर। तो दोस्तों आपके सेंटर पे जाने के लिए रैंप बना हो तो यस करें, वरना नो कर दें। ये तो मोस्टली लोगों का नो ही होगा क्योंकि रैंप तो कोई बनाता नहीं है। उसके बाद दोस्तों आता है token system machine available for citizens. तो दोस्तों आपको एक टोकन सिस्टम भी लेना पड़ेगा जिससे उनको अपने रॉ का इंतज़ार करने के लिए आराम से बैठ जाएंगे, उनको टोकन मिलेगा, उस टोकन से वो काम कर पाएंगे और उसका एक फ़ोटो यहाँ पे आपने अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सेंटर पे जो है टॉयलेट की फैसिलिटी है या नहीं है ये भी देखना है आपने, अगर नहीं है तो नो कर देना है, है तो यस कर दें। उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे डिक्लेरेशन को टिक लगा देना है और कैप्चा को यहाँ इनपुट कर देना है। कैप्चा इनपुट करने के बाद दोस्तों आपको दो सौ रुपये का पेमेंट करना है अपने डिजिटल सेवा वॉलेट से और उसके बाद आपका जो है सबमिट फॉर्म हो जाएगा और आपको एक एक्नॉलेजमेंट रसीद जनरेट हो जाएगा जिसे आपने प्रिंट करके रख लेना है। उसके बाद आपके सेंटर की वेरिफिकेशन जो है वो आपके डीएम द्वारा और आपको इसका जो यूज़र आईडी है और पासवर्ड है और सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन है सारा कार्य आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के देखरेख में कंप्लीट करवा दिया जाएगा और आपको इस कार्य के लिए परमिशन मिल जाएगा और आप आधार अपडेशन का कार्य कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपको सीएससी सेंटर बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप इस पर काम करके एक अच्छी अर्निंग कर सकें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए जय हिंद।